हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अमन गांधी, आप लोगों का मेरे चैनल iGandhi में स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि जो Black Shark 2 है उसमें जो JoyUI 11 का अपडेट आया था रिसेंटली, उसमें बहुत सारे बग्स हैं। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि ऐसे कौन-कौन से बग्स हमें इसमें देखने को मिलते हैं और क्या हमें अपडेट करना चाहिए या नहीं। दोस्तों, वैसे तो अपडेट अच्छा है, बहुत सारे अच्छे नए-नए फीचर्स हमें देखने को मिले हैं, लेकिन दोस्तों जो मेन बेसिक फीचर्स होते हैं एक फ़ोन में, उनमें ही बहुत सारे बग्स हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को subscribe करो, वीडियो को लाइक करो, नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लो ताकि आप मेरे आने वाली वीडियोस को मिस ना करो। दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा दूं कि जो मैं अपडेट कर रखा हूं वो लेटेस्ट JoyUI 11 ही है। तो दोस्तों, बात करें सबसे पहले बग की, तो अगर आप शार्क स्पेस में जाते हैं और जब वापस से आप शार्क से स्पेस को एग्जिट करेंगे तो जो आपका जो डिफ़ॉल्ट लॉन्चर सेट होता है वो वापस से रीसेट हो जाता है और आपको फिर से पूछता है कि आप कौन सा लॉन्चर को डिफ़ॉल्ट सेट करना चाहते हैं। तो जैसा कि आप अभी देख सकते हैं, मैं वापस से रिमेंबर माय चॉइस को सेट करता हूँ और कोई भी एक डिफ़ॉल्ट लॉन्चर, सिस्टम लॉन्चर को ही डिफ़ॉल्ट सेट करता हूँ। और जैसे ही मैं वापस शार्क स्पेस में जाता हूँ और इसको वापस से अगर मैं एग्जिट करता हूँ शार्क स्पेस को, तो आप देख सकते हैं ये मेरे से बार बार फिर से पूछ रहा है कि आप अपना डिफ़ॉल्ट लॉन्चर क्या रखना चाहते हैं। काफ़ी मेजर बग है ये। दोस्तों, बात करें अगले प्रॉब्लम की, तो पिछली कुछ वीडियोस में बहुत सारे व्यूअर्स ने कमेंट किया था कि उनको Black Shark 2 में बैटरी ड्रेन का इशू भी देखने को मिल रहा है। और जहाँ तक दोस्तों मुझे ये बात सही लगी, मैंने भी इस इशू को फेस किया है। अब तो मतलब ऐसा हो गया कि आइडल ड्रेन भी शुरू हो गया है इस फ़ोन में। तो दोस्तों बस Black Shark 2 एक जल्दी फिक्स निकाल दे। दोस्तों बात करें अगले बग की, तो एक व्यूअर ने मुझे वीडियो भेजी थी अलग से इंस्टाग्राम में और उन्होंने पॉइंट आउट किया कि जब भी या तो कोई कनेक्टर जो 3.5 एम एम या फिर टाइप सी कनेक्टर होता है आप उसको यूज़ करते हैं, तो आप जो कस्टमाइजेशन सेटिंग्स है जो हमारे गेम बार में आती है उसमें कुछ कुछ आइटम्स को एनेबल नहीं कर पाएंगे। तो मैंने भी इसको टेस्ट किया, अगर आप ब्लूटूथ हेडसेट लगाते हैं तो आप वॉल्यूम वाली सेटिंग्स को, अ, चेंज नहीं कर पाएंगे, वो ब्लॉक हो जाती है। और भी दोस्तों अगर कुछ आप अलग से एसेसरी लगा रहे हैं तो दोस्तों जो डिस्प्ले सेटिंग्स है वो सब भी हैंग हो रही है और उसमें कोई चेंजेस नहीं हो रहे अगर हम सेटिंग्स चेंज कर रहे हैं तो भी। दोस्तों बहुत लोगों ने मुझे यूट्यूब के कमेंट्स के द्वारा बताया कि उनको कॉलिंग से रिलेटेड काफ़ी सारे Issues फेस करने को मिले जब से उन्होंने JoyUI 11 में अपडेट किए हैं। कॉलिंग से रिलेटेड इन द सेंस या तो उन्हें कॉल ड्रॉप्स Issues फेस हो रहे हैं या फिर जो माइक से रिलेटेड काफ़ी सारे Issues फेस हो रहे हैं। इसका मतलब जब भी वो किसी को कॉल करते हैं तो उनकी आवाज़ रिसीवर तक नहीं पहुंचती है और कॉल भी काफ़ी ज़्यादा ड्रॉप्स हो रहे हैं। तो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा मेजर बग है ये।
दोस्तों, बात करें अगले प्रॉब्लम की जो हमें फेस हो रही है JoyUI 11 में, वो ये है कि जब भी हम गेमिंग करते हैं या फिर कोई भी हाई इंटेंसिव टास्क परफॉर्म करते हैं तो बहुत ज़्यादा हीटिंग Issues देखने को मिल रहे हैं। तो दोस्तों, मैं एक क्लासिक मैच खेल रहा था पबजी में, 25 मिनट्स का गेम था, मैंने फुल रिकॉर्ड किया है और इसकी सेटिंग्स भी सबसे हाई में सेट थी, एच डी आर एक्सट्रीम। तो दोस्तों, अभी आप देख सकते हैं मैंने वो जो मेजरमेंट बार होता है, डैशबोर्ड होता है जिसमें एफ पी एस और टेम्परेचर बताता है, उसको मैंने ऑन करके रखा हुआ है। तो दोस्तों, 14 मिनट की गेमिंग के बाद फ़ोन 42 डिग्री सेल्सियस में जा चुका था। मतलब अगर आप देखें, अगर मैं स्टार्ट करता हूँ गेम को तब ये अराउंड 40 डिग्रीज़ या फिर अराउंड 39 डिग्रीज़ के अराउंड था। लेकिन दोस्तों, जैसे ही मैं गेम में आगे बढ़ता हूँ तो वहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि इसके जो टेम्परेचर है वो राइज़ हो रहा है। तो अभी आप देख पा रहे होंगे ये 40 डिग्री में पहुँच चुका है सिर्फ 9 मिनट के बाद। और दोस्तों, जैसे ही जैसे टाइम पार होता रहा और जैसे ही जैसे गेम प्ले बहुत इंटेंस होता रहा तो दोस्तों इसके बाद इसका टेम्परेचर बढ़ता गया। अभी आप देख सकते हैं 42 डिग्री में है 14 मिनट्स के बाद ये ऐसे बढ़ते बढ़ते 43, 44 डिग्री तक चला गया था। और दोस्तों, ये मुझे लगता है काफ़ी ज़्यादा मेजर है, क्योंकि मैंने जब गेम रिकॉर्ड किया था, जब मैं गेम खेल रहा था तो बहुत ज़्यादा फ़ोन हीट हो गया था, मेरे को फ़ोन पकड़ने में भी प्रॉब्लम हो रही थी। तो दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा मेजर बग है और मुझे लगता है कि ब्लैक शार्क ज़रूर से इसके लिए कोई ना कोई फिक्स निकालेगा, क्योंकि आप देख ही सकते हैं इतनी जल्दी टेम्परेचर राइज हो रहा है और गेमिंग फ़ोन में ऐसा होना काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है। दोस्तों, बात करें अगले प्रॉब्लम की तो ये भी हीटिंग से ही रिलेटेड है। फ़ोन JoyUI 11 में अपडेट होने के बाद चार्जिंग के वक्त भी हीट कर रहा है। ये बहुत लोगों ने मुझे यूट्यूब के कमेंट्स में भी बताया और ये मैंने भी जहाँ तक नोटिस किया ही है। तो अगर आप फ़ोन को चार्ज पे लगाते हैं और आधे घंटे तक फ़ोन चार्ज होने के बाद काफ़ी अच्छे से या काफ़ी ज़्यादा हीट करने लग जाता है। काफ़ी मेजर बग है ये भी। दोस्तों, बात करें अगले प्रॉब्लम की तो ये मैं आप लोगों को 100% गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि अगर आपके पास Black Shark2 है तो आप ये ज़रूर नोटिस करोगे, जब आप JoyUI 10 से JoyUI 11 में आए होंगे तो उसके बाद जो हेडफोन्स होते हैं, ब्लूटूथ हेडफोन्स या ब्लूटूथ ईयरफोन्स, जो भी हेडफोन्स होते हैं ब्लूटूथ वाले, उनमें जो साउंड वॉल्यूम है वो काफ़ी ज़्यादा कम है compare to JoyUI 10। और ये दोस्तों मैं बहुत दिन से फेस कर रहा हूँ, तो मैंने सोचा आप लोगों को ज़रूर से इस वीडियो में बताऊँ। और दोस्तों, ये इतनी ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग वाली बात इसलिए भी है क्योंकि इस फ़ोन में हमें वैसे पहले से ही कोई हेडफोन जैक देखने को नहीं मिलता, उसके बावजूद ये Problems या ये बग फेस करना बहुत ही बुरी बात है। तो बात करें अगले बग की तो बहुत लोगों ने मुझे यूट्यूब के कमेंट्स में बताया कि जब भी वो लाइव स्ट्रीमिंग करना चाहते हैं Black Shark2 में JoyUI 11 में अपडेट करने के बाद, तो जो इन गेम साउंड्स होते हैं वो नहीं आ रहे लाइव स्ट्रीमिंग में। तो काफ़ी ज़्यादा मेजर बग है, गेमिंग फ़ोन होने के बावजूद आप इसमें लाइव स्ट्रीमिंग करते समय प्रॉब्लम फेस करेंगे तो सही बात नहीं है। दोस्तों, वैसे तो JoyUI 11 में बहुत सारे नए फीचर्स हैं, लेकिन जो मोस्ट एक्सपेक्टेड था कि या कैमरा से रिलेटेड कोई इंप्रूवमेंट्स आनी चाहिए तो वो इसमें हमें देखने को नहीं मिली। तो दोस्तों, अगर आप देखें तो जो सेटिंग्स में जाके अगर हम क्वालिटी सेट करना चाहते हैं वीडियो की, तो इसमें अभी भी हमें मैक्सिमम 30 एफ पी एस ही देखने को मिलता है। यहाँ तक कि टेन एटी टेन एटी पी रेजोल्यूशन में भी maximum frame rate thirty F P S ही है। तो ये काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग वाली बात है। दोस्तों, वहीं बात करें स्लो मोशन की तो इसमें भी हमें मैक्सिमम टू फोर्टी एफ ही देखने को मिलता है। तो कैमरा से रिलेटेड तो कोई नई इंप्रूवमेंट्स नहीं है। बात करें कैमरा की तो इसमें और एक मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। वैसे तो गूगल कैमरा सपोर्ट करता है, लेकिन कोई भी स्टेबल गूगल कैमरा इसमें हमें देखने को नहीं मिला। आप देख सकते हैं, अगर मैं नॉर्मल कैमरा से फ़ोटो लेता हूँ कैमरा मोड से तो फ़ोटो ठीक आती है। लेकिन दोस्तों, जैसे मैं पोर्ट्रेट मोड में शिफ्ट होता हूँ गूगल कैमरा में तो जो स्क्रीन है वो पूरी अटक जाती है, पूरी हैंग होने लग जाती है। तो काफ़ी ज़्यादा बग्स है गूगल कैमरा में भी। तो अभी तक इसमें हमें गूगल कैमरा से रिलेटेड भी कोई अच्छा अपडेट देखने को नहीं मिला। खाली नाइट मोड ठीक से काम कर रहे हैं। वो भी इसमें प्रॉब्लम ये है कि अगर आप फ़ोटो को देखना चाहेंगे तो ऐप क्रैश हो जाता है। तो ये सारे मेजर बग्स हैं और मुझे लगता है कि गूगल कैमरा का सपोर्ट तो हमें मिलना ही चाहिए। दोस्तों, बात करें अगले प्रॉब्लम की तो ये मुझे अभी रिसेंटली देखने को मिली है। अगर आप देख सकते हैं, अभी तो मैंने ऐप ड्रॉर एनेबल कर रखा है तो यहाँ पे मुझे अपने सारे ऐप्स देखने को मिल जाते हैं। लेकिन जैसे ही मैं सेटिंग्स में जाता हूँ और वहाँ जाके होम स्क्रीन के सेटिंग्स में जाके अगर मैं कस्टमाइज़ करना चाहता हूँ ऐप ड्रॉर को और मैं इसको सेट करना चाहता हूँ रेगुलर में, तो आप देख सकते हैं अभी मैं ऐप ड्रॉर को डिसेबल कर दिया हूँ। तो अगर आप वापस से होम स्क्रीन में जाएंगे तो आपको सिर्फ ये कुछ गिने चुने ही ऐप, सिस्टम ऐप्स ही देखने को मिलेंगे। आपके जो इंस्टॉल्ड ऐप्स होंगे वो इसमें हमें देखने को मिलेंगे ही। दोस्तों, वैसे तो ये कोई मेजर बग नहीं है, लेकिन आप लोगों को बस पता होना चाहिए, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इस वीडियो में इसको भी बता दूं। तो बस दोस्तों, आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को subscribe करो, वीडियो को लाइक करो, वीडियो को share करो और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लो ताकि आप मेरी आने वाली वीडियोस को मिस ना करो। Thank you for watching.